जोहार दोस्तों, आप लोग को Johar Exam में स्वागत है। जैसा कि हम लोग कल तक सेट फाइव तक कंप्लीट कर चुके हैं, तो आज हम लोग सेट सिक्स देखेंगे। तो चलिए हम लोग सेट सिक्स को प्रैक्टिस करते हैं। ये प्रैक्टिस देख लीजिए किन किन को लाभ होगा। लेडी सुपरवाइजर, नगर पालिका का एग्ज़ाम तो हो, हो चुका है, उनका भी, उसका भी सिलेबस यही सिलेबस ही था। जो हम लोग कल बताएंगे, कल बताएंगे जो नगर पालिका में हिंदी का प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन आया था उसको कल हम लोग बताएंगे, डिस्कस करेंगे कि कैसा कैसा क्वेश्चन आया था, जो इसी सिलेबस का हूबहू सिलेबस है। तो उस क्वेश्चन को हम लोग कल देखेंगे। तो चलिए हम लोग आज यहाँ स्टार्ट करते हैं। और ये सीजीएल में भी यही सब क्वेश्चन आने की प्रबल संभावना और लेडी सुपरवाइजर, खासकर तो लेडी सुपरवाइजर में आने की बहुत संभावना है, क्योंकि सिलेबस के अकॉर्डिंग ये प्रैक्टिस सेट बनाया गया है। तो चलिए हम लोग ये स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन में युद्ध में स्थिर रहने वाला किस समास का विग्रह पद है? संप्रदान तत्पुरुष, संबंध तत्पुरुष, कर्म करण तत्पुरुष, अलुक तत्पुरुष। तो कौन सा तत्पुरुष होगा? तो इसका हो जाएगा अलुक तत्पुरुष है। नेक्स्ट, नीलगाय में कौन सा समास है? तो नीलगाय में कौन सा समास है? द्वंद्व समास है, कर्म कर्मधारय समास है, अव्ययी भाव समास या तत्पुरुष समास है। तो इसमें कौन सा समास है? कर्मधारय समास है। नीलगाय एक क्या है? कौन सा समास होगा? इसको विग्रह करने पर कौन सा समास होगा? कर्मधारय समास होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है? कागजी घोड़े दौड़ना दौड़ाना मुहावरे का अर्थ होगा जांच पड़ताल करना, नकली घोड़े दौड़ाना, बहुत परिश्रम करना, व्यर्थ की लिखा पढ़ी करना। तो क्या हो जाएगा इसका? व्यर्थ की लिखा पढ़ी करना। नेक्स्ट, पारा उतारना मुहावरे का अर्थ क्या है? सर्दी पड़ना, बुखार उतारना, क्रोध कम होना, तापमान कम कम होना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? क्रोध कम होना, मतलब पारा उतारना, मतलब कि इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? क्रोध कम होना। नेक्स्ट, मानव शब्द के लिए उपयुक्त भाववाचक संज्ञा का चयन कीजिए। मानवता, आदमीयता, मनस्वी, मनुष्यत्व। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? मानवता हो जाएगा। मानव शब्द के उपयुक्त भाववाचक क्या हो जाएगा? मानवता हो जाएगा। नेक्स्ट, अचूक विशेषण के साथ उपयुक्त संज्ञा है। तो अचूक विशेषण के साथ उपयुक्त संज्ञा कौन होगा? निशाना होगा, जवाब होगा, नेत्र होगा, चोट होगा। तो क्या हो जाएगा? निशाना हो जाएगा। नेक्स्ट, तू, तुम, आप, मुझे, तुमको, तुम्हारा किस पुरुष से संबंधित है? अन्य पुरुष से, उत्तम पुरुष से, मध्य पुरुष से, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ये मध्य पुरुष से है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में सर्वनाम है, इसमें चारों ऑप्शन में कौन सा सर्वनाम होगा? मनुष्य, यह, सभा, हिमालय। तो क्या हो जाएगा सर्वनाम? यह एक सर्वनाम है, जबकि सभा, मनुष्य, हिमालय ये संज्ञा है। नेक्स्ट, राम की गाय चरती है, वाक्य में कौन सा कारक होगा? अधिकरण, संबंध, कर्ता, कर्म। तो कौन सा कारक हो जाएगा? ये संबंध कारक हो जाएगा। नेक्स्ट, उसने टेढ़ी चाल चली, वाक्य में कौन सा कारक होगा? कर्ता कारक, अपादान कारक, कर्म कारक, इनमें से कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? कर्म, कर्ता कारक हो जाएगा। उनसे टेढ़ी चाल चली, ये वाक्य में कौन सा कारक है? कर्ता कारक है। नेक्स्ट, जहाँ ना पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे कवि में कौन सा वाक्य होगा? सर्वनाम, उपवाक्य, विशेषण उपवाक्य, क्रिया विशेषण उपवाक्य, संज्ञा विशेष उपवाक्य। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? क्रिया विशेषण उपवाक्य। नेक्स्ट, लोभी किस विधि से निर्मित विशेषण है? प्रत्यय विधि से, संज्ञा विधि से, सर्वनाम विधि से, क्रिया विधि से। तो क्या हो जाएगा? प्रत्यय विधि से। नेक्स्ट, लड़का सोता है, ये वाक्य संबंधित है, सकर्मक है, अकर्मक है, ए और बी दोनों है, तो इनमें से कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा? ये सकर्मक है। क्या है? लड़का सोता है, क्या है? सकर्मक है। नेक्स्ट, मैं घर जाता हूँ, इस वाक्य में मुख्य क्रिया की पहचान करें। तो इसमें कौन सी मुख्य क्रिया है? तो हूँ है, मैं है, जाता है, इनमें से कोई नहीं है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? जाता है। नेक्स्ट, संस्कृत में किसी शब्द में कुल कितने रूप में विभक्ति और वचनों के आधार पर बनते हैं? तो चार, चौबीस, दो या नौ। तो कितने बनते हैं? चौबीस बनते हैं। नेक्स्ट, हिंदी में अधिकांश शब्द किस भाषा में आए हैं? उर्दू, फारसी, संस्कृत, अंग्रेजी। तो हिंदी में अधिकांश शब्द शब्द किस भाषा से आए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा संस्कृत भाषा से आए हैं। नेक्स्ट, सन 1955 में गठित प्रथम राज्यसभा आयोग में सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? तो पच्चीस थी, सत्ताईस थी, इक्कीस थी, बीस थी। तो कितनी थी? इक्कीस थी। नेक्स्ट।
संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी है? अनुच्छेद तीन सौ चौवालीस, अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस, अनुच्छेद तीन सौ बयालीस, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अनुच्छेद उन्नीस सौ तीन सौ तैतालीस। नेक्स्ट, निम्नलिखित में हस्ती किस शब्द का तत्सम रूप है? हँसी, हाँ, हँसी, हाथी, हार, हाथ। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? हाथी हो जाएगा। नेक्स्ट, आग का तत्सम क्या होगा? अग्नि, अग्नि, अगिन, इनमें से कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा तत्सम? आग का अग्नि। नेक्स्ट, किसी शब्द में पहले विद्यमान ध्वनि और उसके परिवर्तन परिवर्तित रूप में ना पाए जाने वाला क्या कहलाता है? तो ना पाए जाने जाने वाला क्या कहलाता है? अभ्यंतर, आगग, लोप या बहा। तो क्या कहलाता है ये? लोप। नेक्स्ट, बिनु गुर सोय ज्ञान में भाषा परिवर्तन का कौन सा कारक होगा? तो कौन सा होगा? भावात्मक, लयात्मक, नवीकरणीय, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? लयात्मकता। नेक्स्ट, शिल्पगत आधार पर दोहे के उल्टा छंद है। चौपाई है, बरवे है, रोला है, सोरठा है। तो इसका आंसर क्या होगा? सोरठा है। नेक्स्ट, सोहत ओदेपीत पट श्याम सलोनी गत मनुहु नील मनीषेल पर आपत पर थे प्रभात, कौन अलंकार होगा? तो कौन सा अलंकार होगा? उत्प्रेक्षा, श्लेष, यमक, रूपक। तो कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट, कविता कवि व्यक्तित्व की अभिव्यक्ति नहीं, व्यक्ति के पलायन है, यह कथन किसका है? Coleridge, T S Eliot, Lukács, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? T S Eliot. Next, आदिम आवेगों की सत्ता को किसने स्वीकार किया? इलियट ने, वर्ड्सवर्थ ने, रिचर्ड्स ने, किट्स ने। तो किसने किया स्वीकार? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? रिचर्ड्स ने किया था। नेक्स्ट, पत्र के संबंध में निम्नलिखित में किसको अभिवादन कहते हैं? प्रिय पुत्र, शुभाशीष, प्रिय पुत्र, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? शुभाशीष। नेक्स्ट।
राजपत्र में प्रकाशित होने वाला पत्र इनमें से कौन सा है? अधिसूचना, विज्ञप्ति, ज्ञापन, परिपत्र। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अधिसूचना। नेक्स्ट, आसन मारी डिम्ब धरी बैठे में ससिंडिम धन धरनास क्या है? प्राणायामन करना, अंड बर करना, समाधि लगाना, योग साधना, योग साधना करना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अंड बर करना, डम्बर करना। नेक्स्ट, कौन गुड़ के में लिपट लिपट कर अपना प्राण त्याग देता है? चींटियां, कवि, गोपियां, इनमें से कोई नहीं। तो कौन गुड़ में लिपट कर अपना प्राण त्याग देते हैं? तो चींटियां। नेक्स्ट, सूरदास के अनुसार सच्चा राजधर्म क्या है? अनीति दूर करना, राज्य प्राप्त करना, प्रजा का हित करना, प्रजा से कर लेना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्रजा का हित करना। क्या हो जाएगा? प्रजा का हित करना। मतलब सूरदास के अनुसार सच्चा राजधर्म क्या है? प्रजा का हित करना, सबसे वही धर्म है। रामचरित किसकी कृति है? तो रामचरित चरित मानस किसकी कृति है? कबीरदास, सूरदास, नाभादास, तुलसीदास। तो किसकी कृति है ये? तुलसीदास की है। नेक्स्ट, बिहारी की रचना का क्या नाम है? बिहारी सतसई, बिहारी चट जई, बिहारी सई, बिहारी नई न्यायी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बिहारी सतसई। नेक्स्ट, देखी दुपहरी में कौन सा अलंकार है? भ्रांति मान अलंकार है, अनुप्रास अलंकार, उपमा, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें कौन सा अलंकार होगा? इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन सी रचना रसखान की नहीं है? सुजान, रसखान, रसखान सातक, प्रेम पच्चीसी, प्रेम वाटिका। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्रेम पच्चीसी। नेक्स्ट, विद्यापति के बाल सखा थे राजकीर्ति सिंह, राज शिव सिंह, राजा मृत्युंजय सिंह, दरभंगा नरेश कामेश्वर सिंह। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? राजा शिव सिंह थी। नेक्स्ट।
कबीर को वाणी को डिटेक्टर किसने कहा? पंत ने, डॉक्टर राम कुमार वर्मा ने, आचार्य शुक्ल ने, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। तो किसने कहा? इसका आंसर क्या हुआ? हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा। नेक्स्ट, वल्लभाचार्य ने सूरदास को किस मत की शिक्षा दी? द्वैतवादी मार्ग, अद्वैतवादी मार्ग, पुष्टि मार्ग, सखी भक्ति मार्ग। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? पुष्टि मार्ग हो जाएगा। नेक्स्ट, रामचरित मानस में कुल कितने खंड है? तो चार खंड है, सात खंड है, पांच खंड है, आठ खंड है। तो कितने खंड है रामचरित मानस में? सात खंड है। नेक्स्ट, भूषण की मौलिकता क्या है? रीतिकालीन अलंकारिक कवि के रूप में, रीतिकालीन श्रृंगारिक कवि के रूप में, रीतिकालिक श्रृंगारिक कवि के रूप में, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा रीतिकालिक के श्रृंगारिक कवि के रूप में। नेक्स्ट, अपभ्रंश प्रभावित हिंदी रचना कौन सी है? ढोला मारू राहा दुहा, भारतेश्वर बाहुबली रास, खुमान रासो, जय मंत्र, जय चंद्रिका। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो भारतेश्वर बाहु बाहुबली रस हो जाएगा। क्या हो जाएगा इसका आंसर? भारतेश्वरी बाहुबली रस हो जाएगा। नेक्स्ट, लोग किसके नाम पर दिखावा करते हैं? जाति के नाम पर, संप्रदाय के नाम पर, धर्म के, ए, समाज के के पर दिखावा करते हैं। तो किस पर दिखावा करते हैं लोग? धर्म पर लोग दिखावा करते हैं। आधुनिक हिंदी साहित्य के जनक कौन है? बालकृष्ण भट्ट, भारतेंदु, प्रेमचंद, जयशंकर प्रसाद। तो आधुनिक साहित्य के जनक कौन है? भारतेंदु है। नेक्स्ट, भारतेंदु युग का प्रधान या सर्वाधिक प्रचलित काव्य रूप क्या है? मुक्त काव्य है, चंपू काव्य है, प्रबंध काव्य है, खंड काव्य है। तो इसका क्या हो जाएगा? मुक्त काव्य है। नेक्स्ट, मैथिली शरण गुप्त ने कितने खंडों काव्यों की रचना की है? तो कितनों खंडों की काव्य की रचना की है मैथिली शरण? तो उन्नीस। नेक्स्ट, गुप्ता जी को किस सम्मान से अलंकृत किया गया था? तो राष्ट्र कवि, विश्व कवि, देश कवि, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? राष्ट्र कवि।
निराला जी समाज के प्रचलित ढोंग का बड़ा चुभता दृश्य कहाँ देखा? सिंधु के किनारे, सरयू के किनारे, गोमती के किनारे, गंगा के किनारे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? गोमती के किनारे। नेक्स्ट, संध्या सुंदरी कविता किनकी है? प्रसाद की, निराला की, दिनकर की, पंत जी की। तो किनकी है ये? निराला जी की है। नेक्स्ट, पंत द्वारा रचित महाकाव्य है। स्वर्ण किरण, खादी के फूल, रसीमबंध, लोकयातन। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? तो ये लोकयातन हो जाएगा। नेक्स्ट, लास्ट क्वेश्चन इस सेट का, पतंजी को कवि करने, कविता करने की प्रेरणा कहाँ से मिली? तो प्राकृतिक सौंदर्य से, देश प्रेम से, प्रकृति से, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर प्रकृति से हो जाएगा। पत, पतंजी को कविता करने की प्रेरणा कहाँ से मिली? प्राकृतिक। तो चलिए दोस्तों, हम लोग आज यहीं समाप्त करते हैं। कल हम लोग जैसा कि नगर पालिका एग्जाम में जो हिंदी का आ, इस सिलेबस का जो क्वेश्चन आया था उसको हम लोग कल देखेंगे और देखेंगे कि किस किस टॉपिक में कितना क्वेश्चन आया, कैसा कैसा क्वेश्चन आया हिंदी का, कितना आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, वो हम लोग कल देखेंगे। वो कि हिंदी का क्वेश्चन कैसा लेवल था, इजी था कि मॉडरेट था कि टफ था, ये सब कल हम लोग देखेंगे। कल जैसे 100 क्वेश्चन होगा उसमें जो प्रीवियस ईयर रहेगा जो नगर पालिका में आया हुआ है, जो जबकि नगर पालिका लेडी सुपरवाइजर वो सीजीएल का हिंदी का सिलेबस सेम ही है। तो इसे आप लोग ऑब्जर्व कर सकते हैं कि जैसे नगर पालिका में जैसा क्वेश्चन आया था हिंदी का आया है, वैसा ही सेम लेडी सुपरवाइजर में भी आएगा। तो आप लोग ये वीडियो को देखते रहिए और कल का वीडियो देखना मत भूलिएगा। चलिए, thank you.